हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि मार्केट अगर आपका GAP UP या GAP DOWN ओपन होता है तो उसके बाद कैसा मूव दिखाएगा, उसको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्योंकि अगर मार्केट कभी आपका GAP UP ओपन होता है तो उसके बाद हो सकता है कि वो वहां से अपसाइड मूव भी दिखा दे या फिर GAP UP ओपन होने के बाद वहां से ये डाउनफॉल मूव भी दिखा सकता है। सिमिलरली अगर मार्केट आपका GAP DOWN ओपन होता है तो जरूरी नहीं है कि GAP DOWN के बाद वहां से और ज़्यादा हमें गिरावट ही देखने को मिलेगा। कई बार हमें GAP DOWN के बाद मार्केट नीचे जाता हुआ भी दिखता है और कई बार मार्केट ऊपर आता हुआ भी दिखता है। तो यहाँ पे हम कैसे अपना ट्रेडिंग सेटअप तैयार करेंगे और कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि GAP UP और GAP DOWN के बाद मार्केट का नेक्स्ट मूव क्या होगा, ये मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। इसलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये चार्ट है आपका आईसीआईसीआई बैंक का 5 मिनट वाला चार्ट। यानी अगर आप यहाँ पे इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो जनरली हमें 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट इस्तेमाल करना होता है, या फिर इसके जगह पे चाहो तो आप 15 मिनट टाइम फ्रेम वाला भी चार्ट इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर सकते हैं जिसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेड ले सकते हैं। और इसके बेसिस में आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप इंट्राडे में ट्रेडिंग कर सकते हैं मार्केट अगर आपका GAP UP या GAP DOWN होता है तो। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट यहाँ पे आपका GAP DOWN ओपन हुआ है अच्छा खासा, लेकिन इसके बाद भी प्राइस नीचे नहीं जा रहा। GAP DOWN के बाद क्या हुआ, प्राइस यहाँ पे आपका ऊपर जाना स्टार्ट हो गया। और कई बार GAP DOWN के बाद प्राइस आपका नीचे जाता हुआ भी दिख सकता है। तो GAP DOWN ओपन होने के बाद प्राइस आपका कहाँ जाएगा वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। साथ ही साथ जब मार्केट आपका GAP UP ओपन होगा तो उसके बाद प्राइस का मोमेंटम कैसा होगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं GAP UP ओपन होने के बाद प्राइस नीचे जा रहा है, कई बार GAP UP ओपन होने के बाद प्राइस आपका ऊपर भी जाएगा। तो प्राइस में हमें किसी भी तरफ मोमेंटम देखने को मिल सकता है, किसी भी तरफ मूवमेंट देखने को मिल सकता है। वो मोमेंट हम काफ़ी हद तक कैसे पता कर सकते हैं और उसके बेसिस पे हम मोस्ट इंपोर्टेंट ट्रेड कैसे ले सकते हैं, अपना ट्रेडिंग सेटअप कैसे तैयार कर सकते हैं, यही मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो चलिए इसको हम सीखते हैं। तो यहाँ पे हम एक इंडिकेटर का इस्तेमाल करेंगे जिसका नाम है बॉलिंजर बैंड। देख सकते हैं यहाँ पे हमने बॉलिंजर बैंड इंडिकेटर को ऐड कर लिया है, जिसको आप किसी भी ब्रोकरेज फर्म में अगर आपका Demat account होगा तो वहाँ पे आप इसको आसानी से ऐड कर सकते हैं। जब आप ऐड करेंगे तो कई बार आपको ये तीनों कलर वाइट ही देखने को मिलेगा, तो कलर सेटिंग आपके हाथ में आप चेंज कर सकते हैं, नहीं तो बाय डिफॉल्ट भी यूज कर सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ पे आपको क्या देखना है, जैसे प्राइस यहाँ पे आपका GAP DOWN ओपन हुआ है। अब GAP DOWN ओपन होने के बाद प्राइस आपका किस तरफ मूव कर रहा है ये फाइंड करना है। देख सकते हैं ये आपका अप साइड की तरफ यानी बॉलिंजर बैंड की तरफ मूव कर रहा है। तो जब ये बॉलिंजर बैंड की तरफ मूव करने लगे तो हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे अपना ट्रेडिंग डिसीजंस लेना है, हमें डायरेक्शन फाइंड करना है और डायरेक्शन फाइंड करने के साथ ही हमें ट्रेड सेटअप तैयार करना, ट्रेडिंग डिसीजंस लेना। लेकिन वहीं उसके अपोजिट अगर ये यहाँ से आपका नीचे गिर रहा होता, that means ये क्या हो रहा है, बॉलिंजर बैंड से इस तरह से दूर जा रहा होता। तो जब भी ये बॉलिंजर बैंड से दूर जा रहा होगा तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट नहीं करेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेडिंग अवॉइड कर देंगे। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, कब यहाँ पे हम ट्रेडिंग सेटअप तैयार करेंगे, कब यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे। जब ये आपका बॉलिंजर बैंड के डायरेक्शन की तरफ जा रहा होगा तब हम ट्रेड लेंगे, चाहे वो डायरेक्शन अप साइड की तरफ हो या डाउन साइड की तरफ हो, उससे मतलब नहीं है, ये बॉलिंजर बैंड की तरफ जाना चाहिए। तो यहाँ पे बॉलिंजर बैंड की तरफ जा रहा है, पहला कैंडल हमें कोई डायरेक्शन नहीं बता रहा, सेकेंड थर्ड कैंडल हमें क्लियर कट बता दिया कि डायरेक्शन किस तरफ है, डायरेक्शन है आपका अप साइड की तरफ। तो जैसे ही आपका थर्ड कैंडल के बाद फोर्थ कैंडल जैसे ही ओपन हुआ है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। पोजीशंस तो इनिशिएट होगा लगभग आपका 853 के करीब होगा और यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये जो पॉइंट होगा मेरा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा और यहाँ पे हम प्रीवियस स्विंग हाई तक जा सकते हैं, यानी तो यहाँ पे हम ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से देख सकते हैं ये आपका 860 एक साइकोलॉजिकल लेवल तक पहुंचा है, तो यहीं पे हम प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। और यहाँ पे हमें कैंडल में कमजोरी भी देखने को मिल गया, तो यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके आसानी से निकल सकते हैं। लगभग मुझे यहाँ पे 1% तक का रिटर्न आसानी से मिल गया, 1% रिटर्न सफिशियंट होता है। इसके बेसिस पे आप चाहो तो ऑप्शंस में भी आसानी से ट्रेड किया जा सकता है। यहाँ पे आप चाहो तो 850 या फिर 840 जो भी आपको सही लगता है इसका आप यहाँ पे कॉल options बाई कर सकते हैं। आईसीआईसीआई बैंक का जो भी स्ट्राइक प्राइस अवेलेबल होगा उसका यहाँ पे आप कॉल options आसानी से बाई करके यहाँ से भी प्रॉफिट बनाया जा सकता है। उसके बाद आपको एक और चीज ध्यान से समझना है। यहाँ पे देखिए प्राइस आपका GAP UP ओपन हुआ है, लेकिन ये क्या है, बॉलिंजर बैंड के अंदर ही है, यानी GAP UP या GAP DOWN जब भी देखने को मिले प्राइस का कहाँ होना चाहिए, बॉलिंजर बैंड से बाहर होना चाहिए, तभी हम ट्रेड लेंगे। इसके अंदर होगा फिर भी हम यहाँ पे अवॉइड करेंगे। तो हमें ट्रेड कब लेना है, GAP UP या GAP DOWN हो, बॉलिंजर बैंड के बाहर हो। पहला कंडीशन है कि यहाँ पे आपका आउटसाइड बॉलिंजर बैंड, शॉर्ट में हम इसको बी एंड बी लिख देते हैं, आउटसाइड बॉलिंजर बैंड हो। दूसरा कंडीशन क्या कि जो इसका जो डायरेक्शन है वो बॉलिंजर बैंड की तरफ होना चाहिए। बस दो ही कंडीशन सेटिस्फाई करेगा तब यहाँ पे हम ट्रेड लेंगे, अदरवाइज हम इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेंगे। जैसे यहाँ पे ये GAP UP दिया, बॉलिंजर बैंड के अंदर ही GAP UP दिया, तो यहाँ पे हमारे कोई काम का GAP UP नहीं दिया। उसके बाद यहाँ पे हम पीछे चलते हैं और फाइंड करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका GAP DOWN ओपन हुआ है और GAP DOWN दिया है बॉलिंजर बैंड के बाहर। तो यहाँ पे हमारा पहला कंडीशन को इसने सेटिस्फाई किया। अब दूसरा कि इसका डायरेक्शन क्या है, क्या बॉलिंजर बैंड की तरफ जा रहा है। देख सकते हैं ये आपका बॉलिंजर बैंड की तरफ ही जा रहा है। अगर यहाँ से ये नीचे जाता तो बॉलिंजर बैंड से दूर जाता, लेकिन बॉलिंजर बैंड की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसी लेवल के आसपास बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और ये मेरा फर्स्ट टारगेट प्राइस। बाकी जो भी स्विंग आया होगा वो टारगेट प्राइस आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसको इसने आसानी से हिट कर दिया है। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी आपका क्या हुआ, सेम चीज हुआ है, GAP DOWN ओपन हुआ है, प्राइस आपका बॉलिंजर बैंड के डायरेक्शन की तरफ जा रहा है और GAP DOWN जो दिया बॉलिंजर बैंड से बाहर दिया। यहाँ भी हम अपना ट्रेड सेटअप यहीं पे ले सकते हैं और इस टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं, जो कि हमें आसानी से प्रॉफिट बना के दे देगा। तो यहाँ पे हम पॉइंट कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, पॉइंट कैलकुलेशन आप खुद से भी कर सकते हैं, सिर्फ हम आपको बता रहे हैं कि इस बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते हैं। इसके डायरेक्शन को आप आइडेंटिफाई करके अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। और ट्रेड सेटअप कैसे तैयार करना मैंने आपको फर्स्ट एग्जाम्पल में ऑलरेडी बता ही दिया है। तो यहाँ पे जब हम निफ्टी का एग्जाम्पल बाद में देखेंगे तो वहां पर मैं आपको एक बार और बता दूंगा कि ट्रेड सेटअप हमें कैसे लेना है। तो यहाँ पे भी GAP DOWN ओपन हुआ है प्राइस आपका। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। प्राइस आपका GAP DOWN ओपन हुआ है, लेकिन ये जो ओपन हुआ है कहाँ पे, बॉलिंजर बैंड के अंदर ही ओपन हुआ, उसके बाद क्लोजिंग बाहर दिया है। तो हमें देखना है कि ओपन बॉलिंजर बैंड के बाहर होना चाहिए, क्लोजिंग बाहर देने से काम नहीं चलेगा। ये भी हमारे क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं कर रहा। अब हम और यहाँ पे एग्जाम्पल आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक और प्राइस आपका क्या हुआ, GAP UP ओपन हुआ है। उसके बाद ये क्या आ रहा है, प्राइस आपका नीचे आ रहा है, यानी बॉलिंजर बैंड के डायरेक्शन में आ रहा है। अब यहाँ पे बॉलिंजर बैंड के अपोजिट डायरेक्शन क्या होता है, अगर प्राइस यहाँ से आपका यहाँ ओपन होता ऊपर जाता, यहाँ ओपन होता ऊपर जाता, यहाँ ओपन होता ऊपर जाता, मतलब यह है कि आपका बॉलिंजर बैंड से दूर जाता। अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल फॉर्म होता तो ये आपका बॉलिंजर बैंड से दूर जाता, और यहाँ पे रेड कैंडल फॉर्म कर रहा, that means to Bollinger band की तरफ आ रहा, यहाँ पे ओपन होके अंदर आ रहा, यहाँ पे ओपन होके अंदर जा रहा, यहाँ पे ओपन होके अंदर जाएगा इस तरह से। तो बॉलिंजर बैंड के डायरेक्शन में आ रहा और GAP UP ओपन होके बॉलिंजर बैंड से बाहर दिया। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इस लेवल के आसपास हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और देख सकते हैं ज़्यादा तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत ये हमें प्रॉफिट दे के ही जाएगा, लगभग एक दो पॉइंट का प्रॉफिट तो जरूर दे के जाएगा क्योंकि प्राइस उससे नीचे है और पूरे दिन रेंज बाउंड मूव करता ही रह गया है। इसी तरीके से अगर हम और बात करें तो यहाँ पे आपको एक कॉन्सेप्ट और समझने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे इलेवेंथ ऑफ अगस्त की बात कर ले तो प्राइस आपका ज़बरदस्त गैप अप ओपन हुआ है। अब देखिए प्राइस आपका किस तरफ जा रहा है, यहाँ पे ओपन हो रहा है, इस तरह से मूव कर रहा है, यहाँ पे ओपन हो रहा है, इस तरह से मूव कर रहा है। That means तो ये आपका बॉलिंजर बैंड से दूर जा रहा है इस तरीके से। अगर ये बॉलिंजर बैंड की तरफ आ रहा होता तो क्या होता, प्राइस यहाँ पे ओपन होता, इसके अंदर आने की कोशिश करता, बार बार ओपन हो रहा है इसके करीब लेकिन दूर जा रहा है। तो हमारा पहला कंडीशन था कि बॉलिंजर बैंड के बाहर होना चाहिए, इसको सेटिस्फाई किया। दूसरा कंडीशन था कि बॉलिंजर बैंड की तरफ आना चाहिए, जो कि ये नहीं दिखा रहा, तो यहाँ पे हम ट्रेड सेटअप नहीं लेंगे। प्रॉफिट बन रहा है नहीं बन रहा वो हम नहीं देखेंगे, लेकिन हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पे आते हैं निफ्टी का, यहाँ से भी आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे हम आज की डेट की बात कर ले, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त की बात कर ले, तो देख सकते हैं निफ्टी आपका जबरदस्त गैप डाउन ओपन हुआ था और उसके बाद पहला कैंडल ने हमें कोई डायरेक्शन नहीं बताया, लेकिन दूसरा और तीसरा कैंडल ने हमें क्लियर बता दिया कि इसका डायरेक्शन किस तरफ है, बॉलिंजर बैंड की तरफ है, यानी बॉलिंजर बैंड के अंदर जाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे हमारा डायरेक्शन क्लियर हो गया। यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर लेंगे। जो बाइंग लेवल होगा वो होगा मेरा 17,250 के आसपास होगा, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है 10-15 पॉइंट। तो इसके करीब हम यहाँ पे एंट्री लेंगे। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो 17,300 ये पहला टारगेट होगा, और 17,350 जो साइकोलॉजिकल लेवल है ये हमारा दूसरा टारगेट प्राइस हो जाएगा। तो लगभग ये हमारे दूसरे टारगेट प्राइस को भी हिट ही कर दिया है, यानी लगभग यहाँ पे मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट इसके बेसिस पे आसानी से मिल गया। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। तो इस तरीके से आप इसके बेसिस पे अपना ट्रेड सेटअप ले सकते हैं। ऊपर में अगर ऐसा कुछ हुआ तो जैसे अगर यहाँ पे आपका गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद प्राइस आपका इसके तरफ आ रहा है, तो ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेके फिर डाउनफॉल मूव से हम प्रॉफिट बना सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वहां पे आपको प्रॉपर आंसर किया जाएगा। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।